वेल्कम स्टूडेंट्स आज हम समरी करेंगे वी आर नूट अफरेड टू डाई इफ बीक एन आल बी तो गयदा इनके जो इस चैप्टर के जो राइटर हैं यह है गोडन कुक एंड अलैन इस्ट इसको इसकी समरी करने से पहले हमें जो है वो पार्ट्स ओफ शिप का नोलज देखिए है आज कहां पे लिखा हुआ आप पिक्चर के अंदर देख सकते हैं और फिर यह वो बताया हुआ है जो शिप का आगे का हिस्सा है और हल मतलब हल का बोड़ी ओफ शिप तो इसमें जो है पार्ट्स ओफ शिप की नोलज इसके लिए बहुत जुरूरी इसको लर्न करने के लिए बताया गया है लसन के अंदर जो शिप है तुफान के अंदर फस जाता है तो यह पिक्च बनाई गई गया है इसके बाद जो राइटर है इस चेप्टर का वो डिसाइड करता है कि वो प्लाइमोथ जो इंग्लैंड के अंदर है वहां से प्लाइमोथ से लेकर क के अंदर है अस्टेलिया तक जाएगा जैसे की जेम्स कुक ने किया था तो प्लाइमोथ जैसे इंगलेंड के अंदर है कैप्टोन एफएरका के अंदर है लेकिन जैस्टेलिया नहीं पहुंच पाया बाद में जो इनका शिप है इनको एमस्टरडम में लैंड करना पड़ा त तो एक है जिब, जिब का मतलब होता है ट्राइंगुलर स्टेस सेल, मतलब तिकोना जो पाल है, शिब के उपर जो लगाया जाता है, बोट के उपर उसको जिब कहा जाता है, नोर्स एक मेर आफ शिब स्पीड, शिब की गतीम आपने की एक आई है, टोरेंट का मतलब होता है र फिर मेन मास्ट मुख्य मस्तूल, मेन पॉल तू स्पोर्ट दा शिप, क्रेस्ट का मतलब होता है टॉप अफ सम्थिंग, जैसे जहांके लहर का टॉप होता है, पॉब्ड मीन्स रोज सडनली, अचानक उठ जाना, फिर है है हैच, हैच मीन्स ओपनिंग फेस इन दा फ्लोर जहां से शिप के अंदर समान लादा जाता है, डोया जाता है, निकाला जाता है और रखा जाता है, उसको कहते हैं हैच, जैसा बीम जिसके उपर वो शिप टिका होता है, तो जो राइटर होता है इस चेप्टर का जैस एक बिजनस मैन होता है, इसने डिसाइड किया कि he decided to go round the world, पूरे संसार का चकर लगाने की कोशी की, in the same way as captain James Cook has done, जैसे की captain James Cook ने किया था, तो इसके लिए इसने तीन साल प्रयास किया, इसने बेव वाकर बनाई, एक बोट बनाई, जो 23 मीटर लंबी थी, और इसका 30 टन बेट था, तो इसकी जो जातरा थी, इसने अपनी जातरा को दो भागों में बाटा, फर्स्ट फेस था प्लाइमोथ to captain, प्लाइमोथ इंगलेंड की अंदर है, captain South Africa की अंदर है, सेकंड फेस में इसने कैप्ट उन से Australia में जाना था, जो 1,50,000 किलो मिटर था, इसने अपने साथ अपनी family को भी ले जाने का निरने किया, जिसके अंदर इसकी wife थी Mary, son जिसका नाम जोन था, daughter इसकी स्यू थी, जिसकी seven year age थी और son की six year, तो July 1976 में इसने अपनी जात्रा शुरू की, जो पहला चरन था, जे बहुत अच्छी तरिया से गुजरा, the first face of the journey passed pleasantly, but the जहां पे जो राइटर है, राइटर, it was known to the writer about Southern Indian scene, जो राइटर है, दक्षणी महासागर के बारे में पता था, it was very stormy sea, जे बहुत तुफानी समुदर था, so he took here two sailors with him, उसने जहां पे दो sailors दिये, first sailor का नाम था Lord Vigil, Larry Vigil, second sailor का जो था, वो Swiss herb sailor, तो जे दो sailor इसने अपने साथ लिए, अब जो second face है, second face के दुरान क्या हुआ, on second January 1977, rough weather begin, rough and terrible weather begin, rough, जो weather है, बहुत मुसम खराब हो गया, the ship was now caught in the storm, जो ship है, वो तुफान के अंदर फस गया, the ship was now badly damaged and broken, जो ship है, बहुत बुरी तरह क्षतिगरस्त हो गया, water entered into it, पानी इसमें प्रवेश कर गया, तो, on fourth January, they were able to took their first day meal, but this relief was short-lived, जो रहा थी short-lived थी, in the evening, black clothes begin to wear, शाम के समय, काले बादल शागे, and by dawn, the situation became terrible, और प्रभात तक जो उनकी स्टितिया और भ्यानक हो गई, then writer went to comfort the children, जो writer है, वो बच्चों को सांतमना देने के लिए गया, but the son of the writer said, उसके जो पुतर उसने कहा, John ने क्या कहा, John said, that father, we are not afraid to die, if we can all be together, पिता जी हम मरने से नहीं डरते, अगर हम सारे एकठे हूं, these words of the son filled the writer with self-confidence, जे जो शव्द थे जो उसके पुतर ने कहे, इससे जो writer है, वो आतम विश्वा से भर गया, and he determined to fight the sea in every way, उसने निरने लिया कि समुदर से लडने का, and at last, they were able, और अंत में, they were able to spot a tinny island, Amsterdam, अंत के अंदर वो एक शोटा जो है, आईलेंड, जो है, उनको मिलके जिसका नाम था, Amsterdam, तो इस तरह से, इस lesson के अंदर जो writer है, हमें एक message देना चाहता है, कि one who is optimistic, जो हमेशा आशावादी होता है, has no fear of failures, उसको असफल होने का डर नहीं होता है, मतलब, we should not lose courage in the face of danger, जब भी कोई मुसीबत आती है, तो हमें होसला नहीं खोना चाहिए, हमें उसका डट कर सामना करना चाहिए, तो this was the all about this lesson, have a nice day.